वेलकम सुदेंट्स आज हम देखने मालें वर्क्षिट नमबर 16 जो कि है 10th of August की इसके इंदर हम क्लास 9 के तीनों सब्जेक्स की वर्क्षिट देखेंगे Maths फिर देखेंगे Science और फिर देखेंगे Hindi आज को हमारा Maths का टॉपिक है वो है linear equation in two variables जिसका मतलब है इसके अंदर दो variables होंगे x या y जैसे कि यहां पर equation में ते रखा है ax plus by plus c equals to 0 आप सोच रहोंगे a b c b जो है वो variable है बट इनकी जगा पे जो है वो numbers हैंगे जहांपे जो example दे रखा है 2x plus 3y equals to 12 तो basically एस equation में जो variable है वो x या y ही है तो जो भी variable है वो change भी हो सकते है x y के जगा पी q भी हो सकता है बट एबी सी की जगा पर constants ज़रूर आएंगे तो इस टाइप की जो form होती है उसे कहते है linear equation into variable आई चलते हैं इसको किस तरी के solve करना है वो देख लेते हैं पहले हम इसके जो questions है मैं उनीक को ही solve करके देखेंगे और उसके बाद यह जो questions है examples में जो दे रखे हैं मैं चाहूंगा कि आप इनको try करें और समझने की कोशिश करें आई चलते हैं सीधा questions के answers की तरफ पहला question है हमारे पास 2x plus y equals to 7 यह linear equation into variable है question में पूछा गया था कि इसके four solutions निकाले solutions का मतलब होता है x और y की value निकाले जिससे यह equation satisfy हो सके satisfy का मतलब है LHS जो है वो RHS के equal हो सके मतलब 7 तो इसका method हमने use करा है हो है hit and try method इसके नहीं हमने x की value को कोई भी हम ले सकते हैं 0, positive value, negative value कुछ भी हम ले सकते हैं यह मैंने x की value 0 ली है और इसको equation गयने put करा तो मुझे मिल गया x की value हो गई इसके value भी ले लिए 0 आप चाहे तो x की value 2 या minus 1 कुछ भी ले सकते हैं मैंने यह दिखाने कोशिश करिए कि आप x ए y दोनों ऐसे किसी में भी value अपने आप लेट करके put कर सकते हैं उसके मदद से y की value या x की value आपको मिल जाएगी इस तरीके से चार solution मिल चुके हैं हमारे पास आई चलते हैं question number 2 की तरफ question number 2 में एक equation आपको दे रखी थी linear equation जिसको आपके पास उसकी solutions भी दे रखे थे यहां भी जैसे 0,2 और ऐसे और भी तो आपको बताना था कौन सा solution इसका है और कौन सा नहीं है तो आपको क्या करना है इसके इंदर यह x और y की value मिल गई आपको जो पहला होता है वो x दूसरा होता है वाई जिम कोडिनेट जिमें पर चुके हैं आपको क्या करना है इसकी value इस equation में आपको put करना है और इसके LHS में आप put करेंगे तो equal to 4 चाहिए यह question में दे रखा है तो आप जैसे इसको put करेंगे आपको answer मिल जाएगा अगर 4 आ जाता तो yes होता अगर नहीं आता तो ह यहाँ पर minus 4 मिला है मुझे तो minus 4, 4 की equal नहीं है तो हम लिख देंगे no this is not a solution तो इसी तरीके से second part पर चलते है 2,0 इसको भी हम put करेंगे तो answer no मिलेगा third part देख लेते हैं 4,0 जो हमने put करा answer yes हो गया because answer मेरा जो आ रहा है वो 4 आ रहा है तो हम यहाँ पर yes लिख देंगे last part देख लेते हैं 1,1 इसका answer no आ रहा है minus 1 है तो आज की worksheet में इतना ही next worksheet की तरफ चलते हैं science की work sheet number 16 में हम देखने वाले हैं atomic atomicity and molecule mass का topic सबसे पहले देख थे थे atomicity का topic इसका मतलब किया होता है that the total number of atoms present in a molecule of an element compound or matter is known as atomicity of the molecule तो basically हमें यह इसके अंदर पता करना होता है कि एक element या compound या matter के अंदर कितने atoms से वो बना हुआ है तो एक example देख लेते हैं यहाँ पर H2O H2O क्या है एक water का molecule है इसके दो atom आपको hydrogen के मिलेंगे और एक atom आपको मिलेगा oxygen का तो इसके मालजा total number of atoms इसके हो गए 3 तो इसके atomicity भी क्या हो गई 3 तो एक और example यहां पर दे रखा है oxygen का oxygen का formula हो गया O2 तो इसके इंदर कितने atom हो के दो तो इसकी atomicity हो गए 2 तो 2 atomicity को गोलते हैं die atomic और अगर 3 हो गया तो try atomic इसी तरीके से आपको जो questions है उसमें भी आपको atomicity इसके बाद आपको यहां पर बताया गया है atomic mask का जो unit है वो है यू यू से रिप्रेजेंट करते हैं और इस table के इंदर आपको बताया गया है कि number of atoms किस तरीके से हम find कर सकते हैं किस तरीके साइंटिस्ट करते हैं यहां पर जैसे carbon dioxide का CO2 है तो यहां पर example दे रखा है जो इसक तरीके से आया है तो इसका होता है mass ratio upon atomic mass ratio तो carbon और oxygen का जो mass ratio है वो है 3 is to 8 और atomic mass ratio है वो है 3 is to 4 अगर मैं 3 और 3 को divide करूं तो आएगा 1 और 8 और 4 को divide करूं तो आएगा 2 इसका मतलब atomic number ratio जो हो गया इसका 1 is to 2 इसका मतलब यह हुआ तो अगर carbon dioxide बनानी है तो एक atom of carbon लगेगा और दो atom of oxygen का हमेरे पास चाहिए होगा तो हमारे पास carbon dioxide बनानी है तो एक example और हम देखेंगे कोशन के अंदर अभी चलते हैं molecular mass की तरफ molecular mass के लिए आपको यह इनका atomic mass आपको पता होना चाहिए यहां पर नोने दे रखा एक तरीके से table और किस तरीके से find करते हैं वो देख लेते हैं यहां पर carbon dioxide co2 का हम molecular mass find करेंगे यहां पर जो carbon है वो एक atom है तो इसलिए हम 1 into molecular mass atomic mass of carbon कर देंगे तो जो कि है 12 तो यहां पर 12 into 12 हो गया और 2 atom of oxygen है तो atomic mass of oxygen हो गया आपका 16 यहां पर दे रखा है तो 16 into 32 तो टोटल हो गया 44 44 इसका atomic mass हो गया किसका carbon dioxide का इसी तरीके से H2O का भी दे रखा है यहां पर H2O तो टू टाइमस hydrogen hydrogen का atomic mass है वन और oxygen का वन है यहां इंटो 16 यहां पर आपका 18 तो सेम चीज हमने यहां पर questions में भी देख रखी है रही चलते questions की तरफ questions में हम सीधा इसके answers आपको display पे लगा देते हैं इसकी मदद से आप इसको अच्छे से पढ़के समझ सकते हैं और साथ सा कि हमारा पहला question था what is atomicity जिसके बारे हम पहले भी discuss कर चुके तो उसका practical question जो है वो देख लेते हैं यहां पर की वेसो फोर दे रखा उसका atomicity हमें फाइंड करने थी यहां पर सी यू का वन आटम एसका वन आटम और ऑक्सिजन के फॉर आटम ओके तो टोटल हो गए six इसी तरीके से होगे one plus one यहां पर two atomicity हो गई इसी तरीके से बाकी सब की भी आप हमने शोग कर रखे है कोई डाउट हो तो आप comment section में पूज सकते हैं नेक्स चलते हैं हुन्होंने hydrogen और h2o मत्या water का जो ratio है atomic number का वह two is to one है वो किस तरीके से वह find करने के लिए बोड़ा था तो हमने जैसे के बोला आपको mass ratio और atomic mass ratio को हमें divide करना होता है तो hydrogen और oxygen का mass ratio है 1 is to 8 और atomic mass ratio है 1 is to 16 1 divided by 1, 1 हो गया और 8 divided by 16, half हो गया अब यहां पर इस तरीके से ratio नहीं लिखते है fraction में तो हमें इसको fraction से हटाने के लिए basically हमने LCM लिया है यह आप समझे लिए यहां पर denominator 2 है तो 2 से multiply कर दिया तो 2 times 1, 2 हो गया और half times 2 हो गया 1 हमारा ratio हो गया हो 2 is to 1 तो third question के दर शलते है third question मैं बोला था हम molecular mass निकालना है बहुत सारे आपको question दे रखे थे ने CL हमने table की मझद से उनकी जो value है वह यहां पर put कर दिया है one atom na है और one atom CL है इसलिए one से multiply कर रहा है वो table से value देखे तो देरे देरे करके आप कोछिछ करें वो table की value याद भी कर लें तो इसी तरीके से बाकी भी दिखा देते है आपकी हिंदी की वोक्षीट देख लेते हैं हिंदी की वोक्षीट है आपकी वोक्षीट नंबर देख लेते हैं यह आपका संदर पार्ट दो लहासा की ओर उसी का continuation में है और आज यह वोक्षीट आपकी complete हो जानी चाहिए यह chapter complete हो जाना चाहिए तो जल्दी से देख लेते हैं कि इस वोक्षीट में क्या है क्रस्तुत गद्यांश लहासा की ओर पार्ट से ली गई है लहासा तिब्बत की राजधानी है पूरा तिब्बत बौध धर्म का अनुयाई है इस अंश में तिब्बत के जीवन से जुड़ी बातों का उलेक किया गया है इसे ध्यान से पढ़कर पूछे गए फ्रशनों के उतर दीजे तो जो आपका पार्ट है लहासा की ओर उसी में से ये लिया गया है ये अंश और इसमें ये भी बताया गया है कि लहासा जो है वो तिब्बत की राजधानी है और तिब्बत में जो लोग है वो बौध धर्म को फॉलो करते हैं बौध धर्म को मानते हैं वो तो उसी तिबबत के जीवन से जुड़ी ही बातों का यहां उलेक्स किया गया है तिबबत की जमीन छोटे बड़े जागिरदारों में बटी थी इन जागीरों का बड़ा हिस्सा मठों के हाथ में था अपनी अपनी जागीर में हर जागीरदार कुछ खेती खुद करता था जिसके लिए मजदूर उन्हें बेगार मिल जाते थे तो तिबद का जो एरिया था जो वहां की जमीन थी वो छोटे बड़े जागीरदारों में बटी थी उसके जो एरिया थे, कुछ छोटे हिस्से थे और कुछ बड़े हिस्से थे और वो आपस में ही, जागीरदारों में, मतलग जूर वहां पर लैंडलॉड्स थे, वहां पर जो लोग थे जिनका वो एरिया था तो उनमें आपस में वो बटी हुई भी, लेकिन उनका जो मेजर प उनके हातों में उनका सबसे बड़ा हिस्सा था, तो वहां पर जो अपनी अपनी जागीर थी, उसमें जो जागीरदार थे, वो खुदी करते थे, लेकिन वो साथ में मजदूर भी रखते थे, तो साथ ही उनने बेगार मजदूर भी मिल जाते थे, कम पेपर मजदूर भी मि क्योंकि स्वेम भगवान बुद्ध भी जो थे वो भीक्षू बनकर ही मतलब भीक मांगते हुए ही अपने जीवन यापन करते थे अपना दाना पानी वो दूसरों के दिये हुए खाने पर ही चला ते तो इसलिए जो बादधर्म के अनुयाई होते हैं जो फॉलोवर्स होते है बादधर्म के वो भी ये प्राक्टिस अपनाते हैं कई मंक्स हैं जो ये प्राक्टिस अपनाते हैं और भीक्षू बनकर लोगों के दिये हुए दाना पानी पर ही अपना जीवन चलाते हैं तो ऐसे ही खेती का इंतजाम देखने के लिए वहाँ पर भीक्षू को भीजा जा पर पर नियु ज correspond like मोक्र नुमक्या की समेंड़ के शेकर की खेती के मुख्या भिक्षू नमसे लेक अब युद का नाम है तो वहा जुद के चती होटी थी वहांके जो मुख्या मासिारी हं dunno उनका नाम का नम से और वो जो है वो लेखक से बहुत ही प्रेम से मिले वे बड़े भद्र पुरुष थे अब भद्र पुरुष का मतलब क्या है भद्र पुरुष का मतलब है बहुत ही अच्छे आचरण वाला व्यक्ति ऐसा व्यक्ति जो बहुत ही अच्छे कुल्चे हो और बहुत ही अच्छा उसका बिहेवियर हो, बाकी सबसे बहुत मिलजुल कर रहता हो, तो ऐसे पुरुष थे वो, हाला कि ऐसा नहीं था कि उन्हें कुछ भी ख्याल करना चाहिए, तो यह थोड़ा सा एडिटेड लाइन है, आप अगर उरिजनल चाप्टर में पढ़ेंगे, तो इस लाइम में यह लिखा है, कि जो लेखक थे, उन्होंने जैसे कपड़े पहने हुए थे, वो बहुत ही पुर नावा था, उसके बावजूद नमसे जो थे, उन्होंने उनका बहुत ध्यान रखा, यहां एक अच्छा मंदिर था, जिसमें कंजुर, गुद्वचन, अनुवाद की हस्त लिकत, 103 पोथियां रखी हुई थी, तो अब उन्होंने नमसे ने उनका कैसे ध्यान रखा, तो वो अब बताते हुए, वो बता रहे हैं लेकर, कि वहाँ जो मंदिर था, वहाँ पर क्या-क्या था और फिर वहाँ पर उन्होंने उनका कैसे ध्यान रखा, तो यहां पर दो इंपॉर्टन चीज़े हैं, पहला कंजुर क्या है, तो जहाँ पर मंदिर में कंजुर था, तो जो जो उनके वचन थे, जो जो उनोंने कहा वह हैं बुध्वचन में बदल गया, और उनको फिर लोगों ने लिखित रूप में लिखा, तो लिखित रूप में उसको जब संजोया लोगों ने और फिर बाता तो वो जो है, वो कंजुर के नाम से वो सम्मे पहला, जो तो यहां एक अच्छा मंदिर था जिसमें कंजुर की हस्त लिखित एक सो तीन पोथियां रखी हुई थी तो जो कंजुर थे वो प्रिंटेड नहीं थे या कोई ऐसी बुकेश उसमें नहीं थे बलकि हैंड रिटन थे हस्त लिखे थे हाथों से लिखे गए थे और उनकी एक सो तीन पोथियां रखी हुई थी तो एक सो तीन वो चोटी चोटी उनके बंडल्स बने हुए थे और वो प तो जब लेखक को मंदिर में उन पोथियों के पास ही आसन दे दिया गया तो लेखक को बहुत ही अच्छा महसूस हुआ और वो कह रहा है कि नमसे ने उनका बहुत ध्यान रखा वह बड़े मोटे कागस पर अच्छे अक्षरों में लिखी हुई थी एक-एक पोथी 15-15 सेर स कम नहीं थी तो जो कंजुर थी वो बहुत ही मोटे कागस पर और बहुत ही सुन्दर अक्षरों में बहुत अच्छी ही तरीके से जो है उस पर जो लेटर लिखे हुई थी बहुत ही सुन्दर तरीके से लिखे हुई थी और जो एक-एक पोथी थी वो इतनी भारी थी कि वो सुमती ने फिर आसपास अपने यजमानों के पास जाने के लिए पूछा, तब लेखक पुस्तक पढ़ने में मग्म थे, इसलिए उन्हें जाने के लिए कह दिया, सुमती जो यहां पर है वो लेखक के ट्रैवलर गाईड है, तो उन्होंने पूछा लेखक से कि क्या मैं आसपास अपने जो जानने वाले हैं उन्से मिलाऊं, यजमान का मत्रब होता है अच्छे लोग, जो जानने वाले अच्छे लोग होते हैं, तो वो वहां जाना चाहता थ तो लेखक जो था वो पुस्तक पढ़ने में मगन था, तो लेखक को पुस्तके मिल गई थी और बस वो उन्ही में खो गया था, उन्ही को पढ़ने में खो गया था, इसलिए उसने का कि ठीक है तुम जाओ, दूसरे दिन वे गए, तो लेखक को लगा कि दू-तीन दिन तो सुमती जो थे वो अगले दिन गए, दूसरे दिन वो गए वहाँ पर यजमानों से आसपास के गाओं में मिलने, तो लेखक को लगा किया अरे अब तो इने दो तिन दिन में आएंगे ये वापस, लेकिन ऐसा नहीं हुआ, सुमती जो है वो दुपेर तक ही वापस लॉट तिडरी गाओं वहाँ से बहुत दूर नहीं था, लेकक ने नमसे से विदाली और चल पड़े, तो लेकक अच्छली में तिडरी गाओं की ओर बढ़ रहे थे, और वो यहाँ से बहुत दूर नहीं था, तो जब वो सुमती टाइमली वापस आ गए, वो दुपेर में ही लॉ तो दोनों नहीं नमसे से विदाली और आगे तडरी गाओं की तरफ चल पड़े, अब चलते हैं इनकी प्रशन देख लेते हैं, आपसे जो प्रशन पूचे गए हैं, पहला प्रशन यहाँ है, भिक्षु को कहा और क्यू भेजा जाता था, तो अगें डिस्क्रिप्शन में जैसे आपको बताया था कि विक्षु को शेकर विहार में अपनी पी जागीर में खेती का अंतजाम देखने के लिए देजा जाता था, हम आपको यह सैंपल आंसर भी दिखा देंगे, और कोई भी अगर आपको डाउट हो तो आप ज़रूर कॉमें सेक्शन में पूच सकते ह तो चलिए प्रशन दो पर चलते हैं, नमसे कौन थे तथा कैसे व्यक्ती थे, अगें डिस्क्रिप्शन में अभी आपको मैंने समझाया कि शेकर की खेती के मुखिया भिक्षु नमसे थे, वे बहुत ही भत्र पुरुष थे और वो अतितियों का प्रेम से सतकार करते थे, प प्रशन चार है आपका मंदिर में क्या रखा हुआ था, तो मंदिर में कंजुर की हस्त लिखित एक सो तीन पोथियां रखी हुई थे, प्रशन पांच है आपका कंजुर किसे कहते हैं, तो कंजुर बुद्धवचन के अनुवाद को कहते हैं, यह अभी आपको हमने इस सारे आंसर्स डिस्क्रिप्शन में पैसे डिस्क्राइब करते हुए मैंने आपको समझाए हैं, फिर भी अगर आपको कोई डाउट है तो आप कॉमें सेक्शन में जरूर पूछिए, आप इस चैनल को लाइक और सब्सक्राइब कीजिए और साथ ही पूरी-पूरी वीडियो देखिए हमारी ताकि आपको अच्छे से वीडियो समझ में आए और नोटिफिकेशन बेल आइकन को दबाएए ताकि जैसे ही हम वीडियो अप्लोड करते हैं तो आपको इमीडेटली पता चल जाए उमीद करते हैं यह वर्कशीट आपको अच्छे से समझ आ गई हो, आज क के लिए इतना ही है, थैंक यू